आज के अपडेट्स में आपने देखा है कि BPSC TRE 3.0 की परीक्षा को अभी स्थगित कर दिया गया है, स्टे लगाया गया है कोर्ट के द्वारा, और इस परीक्षा को अभी जो कि 20 तारीख से होने वाली थी, संभावित थी, उस पर रोक लगी हुई है। कोर्ट ने स्टे लगाया है और इसमें कुछ अभ्यर्थी थे जिन्होंने जो है पिटीशंस दाखिल किया था। हालांकि वो अभ्यर्थी नहीं, अध्यापक थे, और वो अध्यापक जो कि जो संविदा पर काम कर रहे थे या गेस्ट लेक्चरर्स थे, उन्होंने लगाया है टेन प्लस टू की परीक्षाओं के लिए, अर्थात जो टीजीटी और पीजीटी की परीक्षाएं होती उसके लिए। आपने अपडेट्स आज मुझे लगता है कि सेकेंड हाफ से इसका देखना शुरू किया है, न्यूज़ चैनल्स के माध्यम से भी, यूट्यूब चैनल्स के माध्यम से भी। हम लोगों ने भी इस पर आकर के काफ़ी कुछ आपको कन्फर्म किया था। आपके मन में अभी भी बहुत सारे डाउट्स होंगे और मैं चाहता हूं कि शॉर्ट वीडियो में, छोटे वीडियो में आपको लगभग लगभग वो सारी चीज़ें कंक्लूड कर दूं जो कि आपके मन में इस समय डिस्टर्बेंस क्रिएट कर रहे होंगे। तो सबसे पहले आप जान लीजिएगा कि यहाँ पर यह एक कोर्ट का आदेश है जो कि उसने बिहार सरकार को दिया है और बीपीएससी को दिया है कि आप लोग एक महीने के अंदर यह निर्णय लीजिए। क्या निर्णय लेना है कि जो गेस्ट लेक्चरर हैं या जो संविदा पर अध्यापक हैं, जो कॉन्ट्रैक्ट टीचर हैं, उनको सबसे पहले मानो कि वह एक ही हैं। उनका कार्य, उनकी कार्यप्रणाली, उनके उनकी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी पढ़ाने से लेकर के गवर्नमेंट के अन्य कार्य को निभाने तक की सब कुछ लगभग लगभग एक जैसी है, तो उनको सबसे पहले इक्विवेलेंट मानिए, उनको समान का दर्जा दीजिए। दूसरी बात, TRE 3.0 जब नोटिफिकेशन इसका आया था, जो 22-24 का एक नोटिफिकेशन है जो कि मार्च में आपने देखा था, आनन फानन में ली गई परीक्षा थी, उसमें इस प्रोसेस को भी उस इस मतलब व्यवस्था के लेकर के डिमांड की गई थी। हालांकि यह परीक्षा तुरंत की तुरंत होनी थी और उस समय इतना संदेह था, हम लोग बार बार इस बात को कह रहे थे कि यह परीक्षा जो अचानक कराई जा रही है इसके प्रभाव अच्छे नहीं होंगे, और उसका सिम्टम्स आपने देखा सच में अच्छा नहीं था, पेपर भी हुआ, लीक भी हुआ, डिमांड की गई, हालांकि निरस्त हुआ। निरस्त होना कोई अच्छी बात नहीं होती, आप सबको पता ही है। जो नौकरी आपको चार महीने पहले मिलती वो नौकरी अब आपको कब मिलेगी, अभी इसकी संभावना नहीं दिख रही है। तो इस परीक्षा को लेकर के उस परीक्षा पर उसी समय से ही यह डिमांड की जा रही थी कि जो है जो संविदा कर्मी है, संविदा अध्यापक हैं, संविदा पर अध्यापक हैं और जो गेस्ट लेक्चरर्स हैं, जो गेस्ट अतिथि अध्यापक हैं, उनको वेटेज दिया जाए, क्योंकि वो समान रूप से अध्यापक की तरह कार्य कर रहे हैं, तो उनको उस सेवा का फल मिले। ऐसे में आज आपने देखा होगा कि आदेश आ चुका है। जो पिटीशंस दाखिल की गई थी अभ्यर्थियों के द्वारा, याचियों के द्वारा, उसको हाईकोर्ट ने एक्सेप्ट कर लिया है। उसने आदेश दे दिया है बिहार सरकार को, बीपीएससी को कि एक महीने के अंदर इनके इस डिमांड पर कार्य किया जाए, इस पर उचित निर्णय लिया जाए और निर्णय लेकर के प्रॉपर आप इस परीक्षा को तब तक एक महीने के लिए आप रोक दीजिए। मतलब तब तक एक महीने को रोक देना का मतलब ये नहीं होता कि एक महीने के अंदर एक महीने तक परीक्षा ही रोक देना।
इस एक महीने के अंदर आप निर्णय लो और परीक्षा तब कराओ जब यह निर्णय फाइनल हो जाए। अब प्रभाव तो पड़ा ही है। सबसे पहला प्रभाव दो आप मानिए, एक प्रभाव उनके पक्ष में है जो कि जो ऐसे याची थे जो कि संविदा पर अध्यापक थे या तो गेस्ट पर अध्यापक थे, अतिथि पर अध्यापक थे, उनके लिए तो भाई खुशखबरी है। लेकिन लाखों ऐसे अभ्यर्थी जो कि पहली बार परीक्षा की तैयारी कर रहे थे या दूसरी बार कर रहे थे, वो सच में किसी संविदा पर अध्यापक नहीं थे या कोई अतिथि के तौर पर अध्यापक नहीं थे, उनके लिए घोर निराशाजनक है। और निराशाजनक आपको पता है क्यों है? क्योंकि प्रतिवर्ष पाँच अंक पाँच अंक वेटेज के तौर पर देने को कहा गया है प्रतिवर्ष, और अधिकतम पच्चीस अंक। तो पाँच साल तक की अवधि को कंसीडर किया जाएगा और पाँच साल के हिसाब से पच्चीस अंकों को देने की बात की गई है। अब आप खुद ही सोच लीजिए, अगर किसी अभ्यर्थी को पच्चीस अंक केवल उसके पुराने अनुभव के आधार पर दिया जा रहा है तो आप किस कैटेगरी में हो? निश्चित तौर पर आपके लिए बहुत बड़ा चैलेंज है। अगर आप पहली बार, दूसरी बार, तीसरी बार भी परीक्षा देने जा रहे थे और सच में आप एक गेस्ट लेक्चरर नहीं थे, आप जो है एक जो है संविदा पर अध्यापक नहीं थे, तो निश्चित तौर पर यह आपके लिए घोर निराशाजनक है और आप कटाफ की रेस में बहुत पीछे रह जाएंगे। निश्चित तौर पर ऐसा ही है। तो फिलहाल ये घोर खुशखबरी भी है और घोर निराशाजनक भी है दोनों के लिए, जो कि आपने देखा कैटेगरी जैसी हमने आपको बताई उसके हिसाब से। अब इसका प्रभाव क्या पड़ेगा, इस आर्डर का प्रभाव कि प्रणाली पर क्या पड़ेगा, एक्टिविटी पर क्या पड़ेगा। सबसे पहले TRE 3.0 Re-Exam की बात करें, लेकिन इसके पहले मैं आपको एक बात कंफर्म कर दूं जो डाउट सबके मन में है कि जो परीक्षा वर्ग है एक से पाँच, छः से आठ, नौ से दस और ग्यारह से बारह, जो मेरी अपडेट है, जो मेरी जानकारी है, यह केवल इसके लिए है। मतलब यह जो आदेश आया है, यह आदेश किसके लिए है? नौ से दस और ग्यारह से बारह के लिए है। इसके अंतर्गत इन दोनों परीक्षाओं को कंसीडर नहीं किया जाएगा, अर्थात एक से पाँच और छः से आठ वाले इससे पूरी तरह से फ्री हैं, उनके लिए ऐसी कोई समस्या की बात नहीं है। सबसे पहली जानकारी मैं इसको दे देता हूँ। दूसरी जानकारी मैं आपको दूं कि TRE 3.0 जो री एग्जाम है, वह री एग्जाम क्योंकि 20 तारीख से होना था, क्या था? 20 तारीख से होना था, और 20 तारीख के बाद यह परीक्षा लगभग मुझे जहां तक उम्मीद थी कि जून में ही कम, कंप्लीट हो जाएगी। तो उसका कारण एक था कि 4.0 की नई वैकेंसी, इसका भी नोटिफिकेशन आना था, तो निश्चित तौर पर इस नोटिफिकेशन के पहले इस परीक्षा का रिजल्ट आ जाना भी तय था। और स्टेट की भी परीक्षा देखिए, इस समय आप टू मतलब सेकंड पेपर देने की स्थिति में आ गए होंगे, जो दूसरी परीक्षा होनी है, इस हिसाब से उसकी भी रिजल्ट्स को भी डिक्लेयर कर दिया जाता और 4.0 का जो नोटिफिकेशन आता उसके पहले या प्रोसीजर या प्रक्रिया पूरी कंप्लीट हो जाती। अब इसमें थोड़ा सा डिले हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। अगर राज्य सरकार, अगर बीपीएससी जल्दी से जल्दी कोर्ट के फैसले को मान करती है, मानती है और उस पर कोई निर्णय लेती है, तो हो सकता है परीक्षा आपको 20 के तुरंत बाद ही देखने को मिल जाए, जो सोचा गया उसी के बाद देखने को मिल जाए, क्योंकि अभी भी 20 से 22 दिन हैं 20 तक पहुंचने में। तो हो सकता है कि परीक्षा आपको 20 के आसपास ही देखने को मिले, लेकिन हो सकता है परीक्षा आपको अब आगे और लटकती हुई नजर आए, क्योंकि जब चीज़ें जब विवाद पर कोई फैसला होता है तो एक की स्वीकार्यता होती है, दूसरी की अस्वीकार्यता होती है, तो कहीं ना कहीं एक कंट्राडिक्शन क्रिएट होगा और इसमें भी डिस्टर्बेंस आएगा। अब शुक्र मनाओ या जो है आप ऐसा सोचो कि यह सही चीज़ें या चीज़ें सही से प्रक्रिया में आ जाए या सही चीज़ें सुचारू रूप से तय हो जाएं, तो सुचारू रूप से तय होगी तो आपको नियम से परीक्षा तय समय तय समय पर परीक्षा देखने को मिल जाएगी। हालांकि परीक्षा को लेकर के मैंने आपको आशा और निराशा की बात बता दिया कि खुशखबरी किसके लिए है और किसके लिए निराशाजनक है, ठीक है। तो परीक्षा 20 के आसपास अलाइन हो सकती है, इसको आप जान लीजिएगा। री एग्जाम उसके आसपास देखने को मिल सकता है, लेकिन लेट भी हो सकता है, परीक्षा लटक भी सकती है। अब बात आती है 4.0 की, तो निश्चित तौर पर 4.0 का अपडेट तभी होगा या तभी यह परीक्षा देखने को मिलेगी जब यह परीक्षा आपकी पूर्ण हो जाती है, अर्थात इसके नोटिफिकेशन के लिए हमें इंतजार करना पड़ सकता है, या हो सकता है सब कुछ अच्छा रहा और यह तय समय पर डन हो गया तो यह परीक्षा अपने समय पर जो है जैसा आयोग का कैलेंडर था उसके हिसाब से यह परीक्षा आपको उसी प्रोसीजर को या उसी के अंतर्गत आपको सारी चीज़ें तय समय पर देखने को मिल जाए। तो अच्छी बात है कि तय समय पर सब कुछ हो जाए तो सबसे बेहतर होता है, क्योंकि वेट करना, इंतजार करना, इतने समय से अभ्यर्थी लगातार इंतजार कर रहे थे, इसने घोर जो है बेरोजगारी के समय पर जहाँ पर आपको एक संभावना दिखती है, कोई एक नौकरी आती है और कोई नोटिफिकेशन आता है, उसमें भी शासन प्रशासन की प्रक्रिया जो न्याय संगत न्याय प्रक्रिया है उसके माध्यम से आपको प्रॉब्लम होती है, सरकार की एक्टिविटी से प्रॉब्लम होती है, तो निश्चित तौर पर यह हमारे लिए अभ्यर्थी के तौर पर बहुत ही निराशाजनक है। तो मैं तो यही चाहूँगा कि भाई सारी व्यवस्था अपनी जगह है, लेकिन परीक्षा को लेना, परीक्षा कराए जाना, नियम से नियम से वैकेंसी देना, यह गवर्नमेंट का या सिस्टम का पार्ट होना चाहिए और इस पर किसी भी प्रकार की कोई कोताही नहीं बरतनी चाहिए। तो 4.0 को लेकर के असमंजस केवल इसी बात का है, यह परीक्षा जैसे जैसे अपडेट का इसका देखने को मिलेगा उसी हिसाब से इसको लेकर के यहाँ पर भी आपको अपडेट देखने को मिलेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब एक डाउट सबके मन में आ रहा होगा, क्या सर यह 1.0 और 2.0 पर भी प्रभाव डालेगा? हालांकि आपको पता है कि 2.0 पहले से संशय का विषय रहा है, बहुत सारे लोग उसके निरस्त कराने की मांग भी कर रहे थे और बहुत बार आपने अपडेट भी देखी होगी कि 2.0 हो सकता है कैंसिल हो जाए, क्योंकि कई सारे लीक के मामले 2.0 में भी देखने को मिले हैं। लेकिन अभी यह जो नियम बना है, जो यह कोर्ट का आदेश आया है, यह 2.0 और 1.0 पर किसी भी प्रकार का कोई प्रभाव नहीं डालेगा, इसलिए यह पूरी तरह से उस प्रोसीजर से, इस एक्टिविटी से पूरी तरह से बाहर है। तो इसके लेकर के डाउट में मत रहिएगा। जिनकी नियुक्ति हो चुकी, जिस आधार पर हो चुकी है, उस पर अब कोई फिलहाल अपडेट की बात नहीं की गई है। कुल मिला के यह जो आदेश आया है ओनली फॉर दिस नोटिफिकेशन, जो कि TRE 3.0 का था, 22 2024 का था, और इस नोटिफिकेशन के अंतर्गत ही इस आदेश को यहाँ पर दिया गया कि इस परीक्षा को ही रोके जाने की बात की गई है।
तो मुझे भरोसा है, विश्वास है कि आपको लगभग लगभग जानकारी जो जाननी चाहिए, जो ज़रूरी है आपके लिए है। मोटा मोटा फिर से आप समझ लीजिएगा, यह केवल 9 से 10, 11 से 12 के लिए है। री एग्जाम जो आपका होना है, हो सकता है 20 से हो जाए, सब कुछ डिपेंड करता है कि कितनी जल्दी बीपीएससी और बिहार सरकार इस पर निर्णय लेती है कोर्ट के आदेश को मानते हुए, और कितनी जल्दी निर्णय लेकर के अपडेट करती है, और उसी हिसाब से उसी हिसाब से परीक्षा की तिथि और एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे और तभी यह परीक्षा कराई जाएगी। और जब यह परीक्षा होगी उसके बाद ही 4.0 को लेकर के अपडेट दिया जाएगा। हालांकि उसके कैलेंडर में भी कोई बदलाव की बात नहीं की गई है, लेकिन फिर भी अगर यह सब चीज़ें लाइनअप है तो एक दूसरे से कनेक्टिविटी आपको देखने को मिलेगी। 1.0, 2.0 पर इस पर से इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, अर्थात जिनकी नियुक्ति जैसे हो चुकी है वह ऐसी यथावत रहेगी। बाकी किसी भी प्रकार का जब अपडेट आपको मुझे मिलेगा तो मैं आपको ज़रूर प्रोवाइड करूँगा। बस यही हम लोग ईश्वर से प्रार्थना करें कि यह प्रक्रिया स्मूथ हो, अच्छी हो और सबके लिए फ़ायदेमंद हो। लेकिन उन अभ्यर्थियों के लिए जिनके लिए निराशाजनक है, उनके लिए सच में आ, मैं क्या ही कह सकता हूँ, बस इतना ही आपको कहूँगा कि आपको चैलेंज मिल रहा है और इन चैलेंजेस को कैसे फेस करना है इसके लिए आपको खुद से डिसाइड करना होगा। हमारी तरफ से हमारा प्रयास आपको लगातार जो हमारी तरफ से हो सकता है देखने को मिलता रहेगा। अभी के लिए इतना ही, बाकी देखते हैं क्या कैसे आता है, जो चीज़ें आएगी हम अपडेट आपको ज़रूर करेंगे। Thank you.